नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। बात करेंगे आज सिक्सटीन ऑफ जुलाई के एडिटोरियल सेशन की और आज का सेशन आधारित है इकोनॉमी पर। तो बहुत सारी नई चीज़ें सीखने को है, बहुत सारी वो टर्म्स सीखेंगे जो हम लोगों को लगता है कि बड़े मुश्किल हैं। तो बहुत ही आसानी से किस प्रकार से एक बिजनेस एडिटोरियल पढ़ा जा सकता है, एक ऐसा एडिटोरियल जो इकोनॉमी पर आधारित हो पढ़ा जा सकता है, वो आप सीखेंगे। तो एंड तक सेशन को देखना है, कहीं पर भी स्किप मत करिएगा और दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर कर देना। बात करेंगे आज के एडिटोरियल की, आइए करते हैं स्टार्ट। इस मोटिवेशनल कोट में एक एरर है, वो एरर क्या है, ग्रामर की गलती है, वो बतानी है आपको कमेंट बॉक्स में जाकर। वैसे वो गलती जानबूझकर नहीं रखी गई, बता दूं मैं आपको। जब मैंने स्लाइड को देखा तो मुझे पता लगा कि वो एरर रह गई है, टाइप करते समय वो एरर थी, इस कारण से आप चलिए कोई बात नहीं, आप बताइएगा एरर क्या है। ये मोटिवेशनल कोट आपको इस तरीके से मोटिवेट करना चाहती है कि भाई कोई टारगेट सेट करते हैं आप, जिंदगी का कोई भी लक्ष्य निर्धारित किया आपने और उस लक्ष्य के लिए उसकी ओर बढ़ना स्टार्ट किया, तो एक फीलिंग डेवलप होती है कि बहुत ही धीमा प्रोसेस है। मैं एक एग्जांपल दूं आपको, English सीखने की प्रक्रिया ही मान लो, बहुत सारे स्टूडेंट्स को लगने लग जाता है कि बड़ा स्लो प्रोसेस है, कब तक सीखेंगे, आज सर के एडिटोरियल्स देखते हुए एक साल हो गए, दो साल हो गए, सिक्स मंथ्स हो गए, अभी तक तो English आई नहीं, कब आ जाएगी। और उसको ऐसा सोच के वो छोड़ देते हैं कि चलो English अपने काम की बात नहीं है, अपने वश की बात नहीं, छोड़ देते हैं इसको। तो ये कहना चाहता है कि भाई स्लो प्रोसेस है मान लिया, लेकिन क्या छोड़ देने से वो गति तेज हो जाएगी? क्या वो स्लो जो एक प्रोसेस था, क्या वो स्पीड अप हो जाएगा? ऐसा नहीं है, छोड़ देना कोई ऑप्शन नहीं है, उसी दिशा में आगे बढ़ना समझदारी की बात है। Ashish Classes App को डाउनलोड कर चुके होंगे, नहीं किया है तो ज़रूर से प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें या लिंक दे रखा है वहां से डाउनलोड कर सकते हैं आप। काफ़ी सारे पेड कोर्सेज अवेलेबल हैं, उनको आप विजिट कर सकते हैं। बात करेंगे आज के एडिटोरियल की, उससे पहले आप जान जाइए कि डब्ल्यूपीआई और सीपीआई क्या होता है। ये सीपीआई शब्द आपको मिलेगा और वहां पर एक क्वेश्चन मार्क लगेगा कि सीपीआई आखिर है क्या। तो एडिटोरियल में प्रवेश करने से पहले हम जानेंगे कि सीपीआई क्या है, डब्ल्यूपीआई क्या है। थोड़ा सा जो आपको इमेज दे रखी है इसको देखकर पहचानने की कोशिश करें। डब्ल्यूपीआई का फुल फॉर्म होता है wholesale price index, wholesale price index. CPI का मतलब होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। ठीक है, थोड़ा कोशिश करें, सोचें कि क्या ये बताना चाह रहा है आपको। हर चीज अच्छे तरीके से यहाँ पे हाईलाइटेड है। फार्म है, होलसेल डिपो है, फिर रिटेल शॉप है, कंज्यूमर है, सब कुछ बता रखा है। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, जो फार्म से प्रोडक्ट आता है, होलसेल प्राइस का मतलब थोक में सामान जो आता है उसकी बात कर रहे हैं। तो खेत से सामान आता है होलसेल डिपो में, ठीक है, खेत से जो भी प्रोडक्ट आते हैं वो होलसेल डिपो में आते हैं, होलसेल डिपो में आते हैं। वहां जो प्राइस का जो भी फ्लक्चुएशन होता है वो मापने का तरीका होता है डब्ल्यूपीआई।
होलसेल प्राइस इंडेक्स। और फिर देखिए रिटेल शॉप से जो सामान हम खरीदते हैं, हम लोग कंज्यूमर्स जो खरीदते हैं, वो आता है सीपीआई में। ये एक्चुअली सूचकांक हैं, इससे पता लगता है कि कितनी महंगाई बढ़ी है, महंगाई मतलब कितनी घटी है, डिफ्लेशन हुआ है कि Inflation हुआ है, ये समझने को आता है। तो जब फार्म प्रोडक्ट्स होलसेल डिपो में जाते हैं तो साल दर साल ये देखा जाता है कि सामान इस साल कितने में खरीदा, पिछले साल कितने में खरीदा, पिछले साल मान लो सौ रुपए का सामान खरीदा, इस बार 110 का खरीदा, इसका मतलब Inflation 10% बढ़ गई है। पिछले साल 100 का खरीदा, इस बार 90 का खरीदा, मीन्स डिफ्लेशन में चला गया है सामान, महंगाई घटी है। इसी प्रकार से जो होलसेल डिपो से सामान रिटेल शॉप पे जाएगा और रिटेल शॉप से जो हम प्राप्त करेंगे तो हमारी एक बास्केट बनी होती है, इसके अंदर सेट ऑफ बास्केट होता है, अलग-अलग आधार पे आठ जनरली इसमें, अ, चीज़ें शामिल की जाती है। एजुकेशन शामिल करते हैं, है ना, और बिवरेज शामिल करते हैं जो पेय पदार्थ होते हैं, फूड आइटम शामिल करते हैं, कपड़े शामिल करते हैं, एंटरटेनमेंट शामिल करते हैं, काफ़ी आठ चीज़ें शामिल करते हैं। तो इन चीज़ों में क्या होता है कि इस बास्केट में गांव के आधार पर और शहर के आधार पर अलग-अलग बास्केट बनी होती है। फिर देखा जाता है कि गांव के अंदर जो प्रोडक्ट्स, जो बास्केट है, जो भी आइटम्स हम बाकी बात करें, कितने आइटम्स गांव के अंदर रखे जाते हैं और कितने आइटम्स शहर आधार पर रखे जाते हैं। तो उसमें देखा जाता है कि पिछले साल कितना खरीदा आपने, इस साल कितना खरीदा, या पिछली तिमाही में कितना था, इस तिमाही में कितना खरीदा, तो वो महंगाई या Inflation या डिफ्लेशन मापते हैं, उसको सीपीआई बोलते हैं। ठीक है, तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और होलसेल प्राइस इंडेक्स ऊपरी तौर पर समझें तो ये तो एक प्रकार से थोक सामान में कितना पैसा आपको देना पड़ रहा है, और ये खुदरा सामान जब खरीदते हैं, हम लोग खरीदते हैं, तो कितना पैसा देना पड़ रहा है, उस आधार पर एक मूल्यांकन होता है, उसे डब्ल्यूपीआई और सीपीआई कह सकते हैं। इसके लिए देखो एक प्रश्न बनता है कि डब्ल्यूपीआई और सीपीआई में बेसिक जो अंतर है वो इस सारणी से आप समझ सकते हो। ये जो सारणी है डब्ल्यूपीआई, <clears throat> ये किसके द्वारा रिलीज होती है? ये कॉमर्स और इंडस्ट्री जो मिनिस्ट्री है, वाणिज्य मंत्रालय जो है, उसके द्वारा रिलीज होती है। ठीक है, ये रिलीज किसके द्वारा होती है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के द्वारा। सीपीआई जो है वो रिलीज करता है सांख्यिकी विभाग, central statistics office, ministry of statistics and programme implementation, इसके द्वारा रिलीज होती है। दूसरा, यहाँ पे केवल और केवल, अ, मापते क्या हैं, केवल वस्तुओं को देखा जाता है, जबकि यहाँ वस्तु और सेवा दोनों को मापते हैं सीपीआई के अंदर। इसमें छह सौ सत्तानवे, सिक्स नाइंटी सेवन के करीब आइटम्स होते हैं, उनको कवर किया जाता है, उसके आधार पर इसका मूल्यांकन होता है। जबकि सीपीआई में रूरल जो बास्केट होती है, क्योंकि गांव के लोगों की ज़रूरतें कुछ अलग होती हैं, शहर के ज़रूरतें कुछ अलग हैं, थोड़ा सा जो डिफरेंस है उसी आधार पर यहाँ 448 प्रकार की वस्तुओं को देखा जाता है और शहरी आधार पर 460 वस्तुएं हैं, उनके आधार पर मूल्यांकन किया जाता है। इसमें बेस वर्ष मानते हैं, बेस ईयर मानते हैं 11 12 और इसमें मानते हैं 12। ठीक है, बेस ईयर का मतलब यह है कि उस हिसाब से, मतलब मान लीजिए उस समय 100 मान लिया आपने, तो उसके आधार पर आज का क्या है, उस 100 के आधार पर कितना बढ़ा है कितना घटा है, उस आधार पर डब्ल्यूपीआई और सीपीआई का मापन होता है। पहले Inflation का मापन हुआ करता था डब्ल्यूपीआई के बेसिस पर, लेकिन 2014 में जब रघुराम राजन गवर्नर बनकर आए तो उन्होंने सोचा कि सीपीआई पर ज़्यादा अच्छे से एग्जैक्ट एक कह सकते हैं वैल्यूएशन हो सकता है, तो सीपीआई के आधार पर गणना शुरू हो गई। ठीक है, अब हम बात करते हैं Inflation alert. ये आज का आर्टिकल है। Inflation का मतलब महंगाई होता है, एक प्रकार से Inflation मुद्रास्फीति को बोलते हैं, और मुद्रा अवस्फीति जो होती है उसको डिफ्लेशन कहा जाता है। इसको आप यूं समझिए कि कोई वस्तु हम खरीदते थे, मान लीजिए सौ रुपये हमारा महीने का खर्चा था ऐसे मान लो, और अभी खर्चा बढ़कर 110 हो गया है, तो ये क्या है, टेन परसेंट का Inflation हुआ है, समझ रहे हो, ये महंगाई है। अब कई बार ऐसा लगता है कि मान लो यही एक सौ पाँच हो जाता है तो लोग ये कहने लग जाते हैं कि ये फाइव परसेंट मतलब जो है वो डिफ्लेशन हुआ है। ये ऐसा सोचने लग जाते हैं हम लोग कि ये डिफ्लेशन, ये डिफ्लेशन नहीं है। ये डिफ्लेशन इसलिए नहीं है क्योंकि सौ के आधार पर तो अभी भी प्लस फाइव है ही, तो जब प्लस में बढ़ता है तो वो Inflation ही कहा जाएगा। लेकिन अगर सौ जो बेस हमने माना है उसमें जो घट घटेगा, 95 हुआ, 90 हुआ, 92 हुआ, कुछ भी हुआ, इसे डिफ्लेशन कहा जाएगा। लेकिन 100 के प्लस कितना भी रहेगा, 110, 120 हो गया, फिर 118, 115, 112 कुछ भी आ गया, तब भी वो Inflation ही है। तो थोड़ा सा ये बेसिक डिफरेंस याद रखिएगा। Inflation alert से मतलब क्या है, Inflation का मतलब मुद्रास्फीति है, alert का मतलब एक प्रकार से कह सकते हो कि आपको चेतावनी है, वार्निंग है कि ये एक Inflation बढ़ रही है, उसका alert है, उसका एक प्रकार से आपको नोटिफाई किया गया है। देखते हैं क्या है इस आर्टिकल में। The last thing that India's pandemic hit economy needs is accelerating inflation. The last thing अंतिम चीज, देखो लास्ट का मतलब अंतिम भी होता है, लास्ट का मतलब पिछला भी होता है, गत जिसको बोलते हैं वो भी होता है। जब ये अंतिम होता है तो ये फर्स्ट का ऑपोजिट होता है। ठीक है, ऑर्डिनल नंबर है फर्स्ट, तो फिर ये भी ऑर्डिनल नंबर हुआ। और हम लोग ग्रामर में ये पढ़ते हैं कि जब ऑर्डिनल नंबर है तो उससे पहले द का प्रयोग करते हैं, तो the last इसी कारण से यहाँ पे द का प्रयोग है। लेकिन जब इसका मतलब प्रीवियस है, पिछला है, गत है, तो इसमें द नहीं लगता है, याद रखिएगा। तो अंतिम जो चीज दैट जो कि India's pandemic hit economy, India's Bharat की, पेंडेमिक हिट मतलब वैश्विक महामारी से प्रभावित, इकोनॉमी मतलब अर्थव्यवस्था, नीड्स। अब देखो last thing that India's pandemic hit economy needs, यहां पे सब्जेक्ट ये वाला है, ये सब्जेक्ट नहीं है, ये तो मैंने इसलिए हाईलाइट कर दिया कि थोड़ा सा आप याद रखें कि लास्ट का फर्क क्या है, लास्ट और the last. यहां पे ये सब्जेक्ट है इकोनॉमी, ठीक है, मैंने इसको हाईलाइट करना मैं भूल गया इसको, कोई बात नहीं, देख लीजिएगा। The last thing that India's pandemic hit economy, अंतिम चीज जो भारत की वैश्विक महामारी से प्रभावित अर्थव्यवस्था को आवश्यकता है, ठीक है, इकोनॉमी को आवश्यकता है, इज वो चीज क्या है, वो यहां पे है is accelerating Inflation. अब यहाँ पे जो इज है वो इसको देखकर है, वो अंतिम चीज जो है, ये लास्ट थिंग भी सब्जेक्ट बन गया, उसकी वर्ब क्या बन रही है, इज। थोड़ा समझना, इकोनॉमी को देखकर नीड्स है और लास्ट थिंग को देखकर इज है। जो भारत की अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था कौन सी, जो वैश्विक महामारी कोविड नाइनटीन से प्रभावित थी, उसकी अर्थव्यवस्था, वो अर्थव्यवस्था, उसको जरूरत है क्या चीज, अंतिम चीज। और वो अंतिम चीज क्या है, वो चीज है एक्सिलरेटिंग Inflation. Inflation का मतलब क्या है, नाउन है ये, और ये एडजेक्टिव है, और ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है। वो Inflation, वो महँगाई जो क्या है, एक्सिलरेट कर रही है, एक्सिलरेट मतलब बढ़ रही है। तो ये अंतिम चीज चाहिए थी, मतलब अगर कोई चीज अंत में हो सकते, मतलब अभी नहीं होनी चाहिए थी। अंतिम चीज का मतलब ये है कि चाहा ही नहीं गया। भी आप कहें सबसे बुरी चीज जो है वो आप चाहते हैं कि लास्ट में ही हो जाए। अगर आप कहें कि वो चीज होगी तो सही जिंदगी में, कब उसका सीक्वेंस क्या निर्धारित करोगे कि सबसे बुरी चीज आपकी जिंदगी में हो, तो आप कहेंगे कि लास्ट में दे देना, शुरुआत में तो एक बार सुख भोगने दो, सुख को एंजॉय करने दो। वही चीज है कि अंतिम चीज चाहिए थी इस अर्थव्यवस्था को, वो चीज क्या थी कि महँगाई, मतलब शुरुआत में ही महँगाई नहीं चाहिए थी। ये तो चूंकि एक अनप्लीजेंट सा एक एस्पेक्ट है, तो कह रहा है एंड यट, और फिर भी चाहिए तो था अंत में, लेकिन फिर भी that is precisely what the latest data point to. That वही चीज, दैट क्या चीज, वो महँगाई, इज है, is precisely, सटीक रूप से, accurately, exactly, what the latest data point to, यही वो चीज है, मतलब महँगाई ही वो चीज है जिसे लेटेस्ट डेटा, मतलब जो हाल ही के आंकड़े हैं, नवीनतम आंकड़े हैं। अब चूंकि डेटा प्लूरल भी होता है, सिंगुलर भी होता है, लेकिन ये तो प्लूरल मानेंगे आप क्योंकि पॉइंट टू दे रखा है, पॉइंट यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मीन्स प्लूरल है, और पॉइंट के साथ में प्रेपोजिशन टू लगता है, ये बात आप नोट कर लीजिएगा। पॉइंट के साथ में प्रेपोजिशन क्या लगेगा, टू, ठीक है। पॉइंट टू का मतलब इशारा करना, किस ओर इशारा करना है। तो कह रहा है जो अंतिम चीज जो भारत की पेंडेमिक हिट इकोनॉमी को जरूरत थी, वो अंतिम चीज थी क्या? अंतिम चीज ये है कि महँगाई, बढ़ती हुई महँगाई, वो अभी नहीं चाहिए थी, वो अभी एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि अभी तो चरमराई हुई अर्थव्यवस्था है, किसी के जेब में पैसा नहीं है, किसी ने कमाया नहीं है, तो खर्चा कैसे करे, महँगाई को कैसे झेले। और फिर भी, यट का मतलब फिर भी होता है, एडवर्सेटिव कंजंक्शन है, वही चीज जो है प्रिसाइजली, that मतलब Inflation के लिए है, वही चीज जो है एक्यूरेटली वो चीज है जो लेटेस्ट डेटा पॉइंट कर रहा है। लेटेस्ट डेटा यहां पे सब्जेक्ट है, इसकी जो वर्ब है वो पॉइंट टू है, और दैट जो सब्जेक्ट है इसकी वर्ब यहां पे इज है। और महँगाई ही वो चीज है जिसकी ओर हाल ही के आंकड़े संकेत कर रहे हैं, मतलब जो चीज नहीं चाहिए थी वही आ गई है, कहने का मतलब ये है। June's retail inflation reading of 6.1% is worrying, particularly since it was the first month when the economy reopened from the crippling lockdowns of the preceding 2 months. June's retail inflation, जून का जो रिटेल Inflation, रिटेल Inflation मतलब खुदरा महंगाई, ठीक है, अगर होलसेल Inflation तो थोक महंगाई, थोक में जो सामान खरीदते हैं उसमें महंगाई। तो जून के महीने की जो खुदरा महंगाई है, रीडिंग का मतलब उसका पठन, जो उसका मतलब एक कह सकते हो कि उसको जो, आ, रीडिंग जो उसकी आई वो 6.1% आई। तो जून के महीने में खुदरा महंगाई कितनी थी? 6.1%। Is worrying, ये चिंताजनक है। अब चिंताजनक क्या है? ये Inflation, ये रिटेल Inflation रीडिंग जो है, ये रीडिंग, ये महंग, ये जो है वो चिंताजनक है। पर्टिकुलरली विशेष रूप से, सिंस क्योंकि it was the first month, यही पहला महीना था, जून पहला महीना था, when the economy, जब इकोनॉमी जो है रीओपन्ड, रीओपन हुई, फिर से ओपन हुई, इकोनॉमी सब्जेक्ट है, इकोनॉमी फिर से ओपन हुई फ्रॉम द क्रिपलिंग लॉकडाउन्स। और रीओपन का मतलब क्या, बंद किससे हो गई थी? तो बंद हुई थी इससे, क्रिपलिंग लॉकडाउन से। लॉकडाउन तो समझते ही हैं आप। क्रिपलिंग यहाँ पे एडजेक्टिव बन रहा है, क्रिपलिंग का मतलब इनर्वेटिंग, एनफीबलिंग, मेमिंग, डिसेबलिंग। क्रिपलिंग के दो मतलब देख सकते हो यहाँ पे, तो आप कह सकते हो कमजोर बनाने वाला, ठीक है, और वैसे कह सकते हो अपंग कर देने वाला, पंगु बना देने वाला। तो लॉकडाउन जिसने मतलब कमजोर कर दिया था मार्केट को, और lockdown of the preceding two months, preceding का मतलब पहले वाले, तो जून के महीने में रीओपन हुई, इसका मतलब पहले वाले दो महीने कौन से थे, मई और अप्रैल। तो पिछले दो महीनों से जो ये रीओपन हुई थी उसके अंदर यहाँ पे ये देखा गया। रिपीट कर देता हूँ, तो जून की खुदरा महंगाई का जो रीडिंग है 6.1% रही, जो चिंताजनक है। वरिंग यहाँ पे, अ, प्रेजेंट पार्टिसिपल कह दीजिए, एडजेक्टिव कह दीजिए, क्योंकि ये इज जो है वो लिंकिंग वर्ब है, और लिंकिंग वर्ब के बाद में हम लोग क्या करते हैं, कॉम्प्लीमेंट लगाते हैं, और ये कॉम्प्लीमेंट के रूप में है, एडजेक्टिव है। तो जून की खुदरा महंगाई जो है छः प्रतिशत, छः पॉइंट एक प्रतिशत रही, वो चिंताजनक है, विशेष करके उस स्थिति में जब ये पहला ही महीना था, ठीक है, चूंकि ये पहला महीना था, और पहला महीना किस चीज़ का, कि इसी महीने में तो इकोनॉमी फिर से ओपन हुई थी, और ओपन किससे हुई थी, ओपन हुई थी क्रिपलिंग लॉकडाउन से। वो लॉकडाउन्स जो कि अर्थव्यवस्था को कमज़ोर कर रहे थे, वो लॉकडाउन्स जो अर्थव्यवस्था को पंगु बना रहे थे। और ये लॉकडाउन्स किसके हैं, ये पिछले दो महीनों के हैं, प्रीसीडिंग टू मंथ्स के हैं, मतलब अप्रैल और मई की बात ये कर रहा है। बात समझ में आ गई। तो इस आपको, अ, स्लाइड के अंदर सब्जेक्ट हमने निकाला, द let, the last thing, उसकी वर्ब is है, सब्जेक्ट था इकोनॉमी, उसकी वर्ब नीड्स है, that subject है, is verb है। फिर जून्स रिटेल Inflation रीडिंग जो सब्जेक्ट है तो is verb है। फिर यहाँ पे it subject है, वॉज वर्ब है। फिर द इकोनॉमी सब्जेक्ट है, रीओपेंड वर्ब है, ठीक है। हमने सीखा प्रीसीडिंग का मतलब जो पहले आ जाता है, एंटी डेट होता है, है ना, जो भी कोई चीज़ पहले आ जाती है, पहले घटित हो जाती है, उसको बोलते हैं प्रीसीडिंग। क्रिपलिंग का मतलब क्या है, तो क्रिपलिंग के ये सब सिनोनिम्स हमने देख लिए। तो इस स्लाइड में तो इतना था, इससे आगे देखिए While the disruptions caused to the supply of goods and services as a result of the nationwide shutdown can to an extent explain the acceleration in price gains that this happened despite depressed demand is cause for disquiet. While, अब वाइल से स्टार्ट है तो समझते हैं आपके दो क्लोज आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो देखेंगे आप यहाँ से स्टार्ट हुआ और यहाँ पे एक एंड हो रहा है क्लोज, एक उपवाक्य तो ये है, दूसरा उपवाक्य फिर दैट से स्टार्ट होके और यहाँ तक का है, ठीक है। वाइल यद्यपि, फिर इसको यद्यपि पढ़ना पड़ेगा, ऑल दो या दो का मीनिंग देगा फिर ये, तो यद्यपि द डिसरप्शंस, डिसरप्शन का मतलब डिस्टर्बेंस, व्यवधान, तो यद्यपि जो व्यवधान caused to the supply of goods, supply का मतलब आपूर्ति, तो गुड्स सामान, सामान की पूर्ति करने में जो व्यवधान आए, एंड सर्विसेज जो सेवाओं की पूर्ति करने में व्यवधान आए, as a result of the nation wide shutdown. और व्यवधान क्यों आए? क्योंकि पूरे देश भर में क्या लग रखा था? शटडाउन लग रखा था। एज ए रिजल्ट ऑफ का मतलब फॉलोइंग कह सकते हो, के परिणाम स्वरूप कह सकते हो। तो ये व्यवधान किस कारण से आए? ये व्यवधान आए पूरे राष्ट्रव्यापी शटडाउन के कारण, लॉकडाउन के कारण। तो कह रहा है ये डिसरप्शंस जो हैं, ये disruptions can to an extent, अगर इसको हटा दूं तो समझ में आ जाएगा, ये सब्जेक्ट हो गया, ये कैन एक्सप्लेन वर्ब हो गई, द एक्सेलरेशन ऑब्जेक्ट हो गया। टू एन एक्सटेंट का मतलब एक हद तक, एक स्तर तक एक्सप्लेन कर सकता है the acceleration in price gains, कि प्राइस में जो बढ़ोतरी हुई है, जो कीमतें बढ़ी है, उसको ये समझा सकता है कि बढ़ोतरी क्यों हुई है। समझ में आ गया? भी कह रहा है कि भाई पूरे राष्ट्र भर में, पूरे देश भर में शटडाउन था, लॉकडाउन था, इसके कारण सामान की आपूर्ति नहीं हो पाई। भी आप कह सकते हैं ना कोई सामान को जो कैरी करने वाले जो वाहन हैं, ट्रक वगैरह कुछ चल नहीं रहा, तो फिर सामान की पूर्ति नहीं होगी। तो इसका मतलब ये व्यवधान जो आए हैं इसी कारण से तो यहाँ पे प्राइस का गेन हुआ, प्राइस बढ़ी। ये तो समझ में आता है कि भी महंगाई क्यों बढ़ी, तो उसका कारण ये है क्योंकि शटडाउन के कारण पूर्ति नहीं हो पाई सामान की, इस कारण से महंगाई बढ़ी। लेकिन यहां कोमा लगा के नई बात बताएगा, फिर भी दिस हैपेंड, ये घटित हुआ, डिस्पाइट, डिस्पाइट का मतलब पता है आपको, इन स्पाइट ऑफ होता है। ये घटित हुआ इसके बावजूद कि डिप्रेस्ड डिमांड, डिमांड का मतलब मांग और डिप्रेस्ड का मतलब, वैसे अगर कोई व्यक्ति डिप्रेस्ड है तब तो वो तनाव में है, अगर कोई यहाँ पे डिमांड डिप्रेस्ड है इसका मतलब कमजोर है, वीक है, तो इसका मतलब लिखेंगे वीक। किसके बावजूद? वीक डिमांड, चूंकि डिमांड भी तो नहीं थी, अगर पूर्ति नहीं हुई तो कोई बात नहीं, लेकिन डिमांड भी कहाँ थी, सब लोग घरों में बैठे थे, इतनी जरूरत नहीं जितनी कि एक सामान्य माहौल में पड़ती है। तो डिप्रेस डिमांड थी, इज कॉज फॉर डिस्प्यूट। तो ये कह रहा है कि ये जो चीज़ है वो क्या है, कॉज फॉर, ये कारण है किसका, डिस्क्वाइट का। डिस्क्वाइट का मतलब क्या होता है, बेचैनी, रेस्टलेसनेस।
रेस्टलेसनेस, बेचैनी को बोलते हैं डिस्क्वाइट। समझ गए? एक बार फिर से समझिएगा। कहना चाहता है कि यद्यपि जो सामान की पूर्ति में व्यवधान पैदा हुआ, किस कारण से पूरे देश भर में शटडाउन था, लॉकडाउन था, तो वो एक हद तक समझा सकता है, बता सकता है कि प्राइस में बढ़ोतरी क्यों हुई है, क्यों बढ़ रही है कीमतें। फिर भी ये जो चीज़ घटित हुई है वो कमज़ोर डिमांड के बावजूद घटित हुई है, डिमांड भी तो नहीं थी, पूर्ति नहीं हुई तो, तो ये जो चीज़ है ना, ये एक डिस्क्वाइट है। अब ये जो दैट है इसके लिए इजारा है, ठीक है, ये दैट इस पूरे क्लोज के लिए आ रहा है कि ये जो चीज़ है कि ये जो घटना घटी है, महंगाई बढ़ी है, वो इस चीज़ के बावजूद बढ़ी है कि कमज़ोर डिमांड थी मार्केट में, और उसके बावजूद कीमतें बढ़ गई, ये बेचैनी का विषय है। समझ गए? तो डिस्क्वाइट का मतलब रेस्टलेसनेस होता है। डिसरप्शन सब्जेक्ट था तो इसका हमने वर्ब निकाल लिया, कैन एक्सप्लेन था, ठीक है। कोज्ड तो यहाँ पे एडजेक्टिव का काम करेगा, वो डिसरप्शन जो कि कारण बने, किस चीज़ के कारण बने, ये तो पोस्ट पोज एडजेक्टिव का काम यहाँ पे करेगा। आगे देखते हैं, a closer look at the consumer price index, ये सीपीआई की फुल फॉर्म अभी पढ़ के आए हैं हम लोग, हालांकि मैंने इसको नीचे डिफाइन भी कर रखा है सीपीआई क्या है। तो कह रहा है कि ए क्लोजर लुक, क्लोजर लुक का मतलब और अधिक नज़दीक से देखें, क्लोजर डिग्री कंपैरेटिव है क्लोज की, लुक जो है वो यहाँ पे देखने की प्रोसेस है, तो ये नाउन है और क्लोजर यहाँ पे एडजेक्टिव है। तो और नज़दीक से अगर देखें at the consumer price index मतलब सीपीआई को, तो रिवील्स, तो ये जो क्लोजर लुक है, अधिक ध्यान से देखने का जो प्रोसेस है, ये रिवील करता है। तो क्लोजर लुक सब्जेक्ट है, रिवील्स वर्ब है, रिवील्स का मतलब आप समझते हैं डिस्क्लोज करना होता है, उजागर करना होता है। तो अधिक नज़दीक से अगर देखें तो समझ में आता है that prices in the food and beverage group rose an average 7.3% year on year, with the key protein sources of pulses and products surging 16.7%, meat and fish climbing 16.2%, and milk and its derivatives, uh, rising 8.4%. तो यहाँ आंकड़े बताए हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है, देखिएगा। तो कह रहा है कि अगर सीपीआई को थोड़ा और ध्यान से देखें तो उससे रहस्य उजागर होता है, समझ में आता है कि that prices in the food and beverages, beverage का मतलब होता है पेय पदार्थ, फूड का मतलब खाद्य पदार्थ, कि जो कीमतें हैं, कीमतें किसकी, खाद्य पदार्थ और पेय पदार्थ वाला जो समूह होता है उसकी कीमतें, रोज, रोज राइज की सेकेंड फॉर्म हो गई। और याद रखना कि राइज का मतलब अपने आप बढ़ना होता है, ठीक है, इसलिए इसके बाद में ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं पड़ती है। जबकि रेज होता है, बढ़ाना होता है, तो उसमें आप ऑब्जेक्ट लगाते हैं। तो कह रहा है कि जो प्राइसेस हैं, जो कीमतें हैं खाद्य सामग्री की और पेय सामग्री की, वो कीमतें उठी हैं, बढ़ी हैं। कितना? औसतन 7.3%। ईयर ऑन ईयर का मतलब साल दर साल इतनी तो बढ़ी ही हैं। और मैंने इसको हाईलाइट इसलिए किया है क्योंकि ये कॉन्सेप्ट याद रखना कि अगर एक नाउन जो है वो दूसरी नाउन के बराबर है, एन वन बराबर एन टू है, जैसे ये एन वन है और ये एन टू है, ये नाउन वन है, ये नाउन टू है, दोनों एक जैसी नाउन्स हैं, जैसे यहाँ भी ईयर है, यहाँ भी ईयर है और बीच में प्रेपोजिशन है, तो दोनों नाउन कैसी होंगी? सिंगुलर होंगी।
अगर दो एक जैसी नाउन प्रेपोजिशन से कनेक्ट होकर आ रही हैं तो दोनों ही सिंगुलर आएंगी। यहाँ पे ना तो आप लेफ्ट में ईयर्स कर सकते हैं, ना राइट में कर सकते हैं, ना दोनों साइड कर सकते हैं, कोई भी ऐसा ऑप्शन हमारे पास नहीं होता है। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा गया था, नाउन का प्रश्न बनता है आपके लिए, एग्जाम के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कह रहा है कि अगर सीपीआई को क्लोज लुक दिया जाए, थोड़ा ध्यान से देखा जाए तो यहाँ पे रहस्य उजागर, हालांकि लुक नाउन है तो इस कारण से रिवील्स आ रहा है, तो ये जो लुक है वो रिवील करता है कि जो कीमतें हैं फूड और बिवरेज ग्रुप की, मतलब जो खाद्य सामग्री हैं और पेय सामग्री हैं, पेय पदार्थ जो होते हैं, उनमें जो कीमतें हैं वो बढ़ी एन एवरेज औसतन 7.3% साल दर साल with the key protein sources. और कह रहा है कि जो की का मतलब सिग्निफिकेंट है, महत्वपूर्ण है, वाइटल है, जो महत्वपूर्ण प्रोटीन के सोर्सेज होते हैं। अब ये खाद्य सामग्री की महंगाई कैसे बढ़ी है उसको समझा रहा है कि इसमें जो महत्वपूर्ण प्रोटीन के स्रोत होते हैं, आप लोग साइंस पढ़ते हैं, स्कूल वगैरह में पढ़ के आए हैं, तो प्रोटीन के सोर्सेज में कहते हैं कि दाल जो होती है प्रोटीन का बहुत बड़ा रिच सोर्स है। तो पल्सेज का मतलब दाल है, ठीक है। तो जो प्रोटीन का रिच सोर्स है जैसे दालें हैं, एंड प्रोडक्ट्स और कोई भी उत्पाद है, सर्जिंग, सर्ज का मतलब अचानक से उछाल आना, हाइक, हाइक बोल सकते हो, हाइकिंग कह सकते हो यहाँ पे, वो बढ़ गई कितना, 16.7% कीमतें बढ़ गई। मीट एंड फिश जो आ, मांस मच्छी है उनकी कीमतें कितनी बढ़ गई, 16.2% बढ़ गई। And milk and its derivatives, milk का दूध, डेरिवेटिव्स का मतलब होता है जो दूध से बनने वाले पदार्थ हैं, चाहे वो घी हो, दही हो, ये सब है, तो इनकी कीमतें कितनी बढ़ गई, 8.4% बढ़ गई। बात समझ में आ गई। तो यहाँ पे समझाया है कि महंगाई कितनी कितनी है। चूंकि मैंने कहा सीपीआई जो है वो कंज्यूमर, हम लोग जो खरीदते हैं सामान उसके आधार पर गणना होती है। तो ये देखो हम लोग सामान खरीदते हैं, वही बताया इसने, थोक वाली बात नहीं करी। तो सीपीआई को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे समझ में आता है कि खाद्य जो पदार्थ हैं और पेय पदार्थ हैं उनमें जो कीमतें हैं बढ़ी है और 7.3% की दर से बढ़ी है साल दर साल। इसमें बताया है कि प्रोटीन के जो रिच सोर्सेज हैं, दाल है, प्रोडक्ट्स हैं और भी, उनमें तो 16.7% की बढ़ोतरी हुई है। मिल्क और फिश है वो 16.2%, 16.7, 16.2 और मिल्क और डेरिवेटिव्स है वो 8.4 बढ़ा है, ठीक है। अब यहां देखिएगा with the key protein sources of pulses and products surging, अब ये विद लग रखा था इसलिए आईएनजी फॉर्म का प्रयोग है, इनके साथ ऐसा करते हुए, है ना, ये ऐसा बढ़ गया, ये यहां तक बढ़ गया, ये यहां तक बढ़ गया, तो ये सब आंकड़े थे, ज़्यादा कुछ था नहीं। तो एक तो ग्रामर का कॉन्सेप्ट हमने सीखा है। और सीपीआई क्या है वो नीचे इसके डेफिनेशन है कि CPI measures the average change in prices over time that consumers pay for a basket of goods and services commonly known as inflation. CPI जो है ये मापन किसका करता है, ये मापता है उस चीज़ को कि प्राइसेस में कितना बदलाव हुआ है, वो कीमतें जो कि उपभोक्ता पे करता है, जो भी बास्केट होती है उसकी फूड और सर्विसेज की, जो भी सेवा को वो क्रय करता है, जो भी मतलब एक सामान को क्रय करता है, वस्तुओं को क्रय करता है, उसके लिए कितना पैसे वो समय के अनुसार कितना पैसों में अंतर उसके आता है पेमेंट में, कि पहले पेमेंट कितना था अब पेमेंट कितना है, है ना, तो जिसको महंगाई आप कहते हैं, तो उसको मापने की इकाई है ये सीपीआई।
एक सूचकांक है। आगे देखिएगा, Inflation in the food category would have been much faster but for vegetables and fruits moderating the gains and anxious growers likely sold the perishables at distress rates, resulting in fruits showing a 0.7% deflation in vegetables, a posting a marginal 1.9% gain. Inflation महंगाई, इन द फूड कैटेगरी खाद्य कैटेगरी के अंदर जो खाद्य पदार्थ हैं उनमें महंगाई, वुड हैव बीन मतलब ऐसा होता, वुड हैव बीन मतलब ये कंडीशनल सेंटेंस बता रहा है ऐसा होता। तो कह रहा है कि खाद्य जो चीजें हैं, खाद्य पदार्थ हैं, उस कैटेगरी में महंगाई और भी तेज गति से होती, मच फास्टर। एक बात याद रखना कि वेरी जो है वो पॉजिटिव डिग्री से पहले आता है, जबकि मच है वो कंपैरेटिव डिग्री से पहले आता है, याद रखना इस चीज़ को। तो यहाँ पे जो फास्टर है वो इस कारण से है कि मच दे रखा है आपको, और फास्टर के कारण मच है ये भी मान सकते हो। तो कह रहा है कि जो Inflation है, महंगाई है फूड कैटेगरी में, वो और भी अधिक तेज होती, बट फॉर, बट फॉर का मतलब यदि ऐसा नहीं होता, इफ इट वर नॉट, है ना, यदि ऐसा नहीं होता, ये एक फ्रेज होती है। यदि वेजिटेबल्स एंड फ्रूट, इसको फ्रूट ही पढ़ा जाए क्योंकि फ्रूट का प्लूरल नहीं बनता है आपके एग्जाम के लिहाज से, तो ये प्रश्न बन जाएगा कॉमन एरर का, फ्रूट ही बनेगा यहाँ पे। तो कह रहा है कि Inflation जो है फूड कैटेगरी में वो और भी तेज होती यदि सब्जी और फल जो हैं moderating the gains as anxious, यदि ऐसा नहीं होता, कैसा नहीं होता कि यदि ये इस बढ़ोतरी को मॉडरेट नहीं करते, फल और सब्जियों के दाम भी बढ़ जाते। मॉडरेट का मतलब होता है बैलेंस करना, संतुलित करना, इसको बैलेंसिंग कह सकते हो चूंकि आईएनजी लग रहा है। तो यदि ये बैलेंस नहीं करते, गेन्स का मतलब जो बढ़ोतरी हुई है, तो जो अगर कीमतें इनमें बढ़ गई होती ना, तो फिर तो और भी दाम तेजी से बढ़ते, कह रहे हो इस फूड कैटेगरी के। एज क्योंकि एंक्शस ग्रोवर्स, ग्रोवर का मतलब तो खेती करने वाला किसान हो गया, एंक्शस का मतलब चिंतित, है ना। तो जो भी सब फल सब, सब्जी उगाने वाले लोग हैं, लाइकली संभवतया पॉसिबली, है ना, सोल्ड बेच दिया, द पेरिशेबल्स, पेरिशेबल का मतलब वो फूड आइटम जो जल्द ही खराब हो जाता है, perishable liable to rot, easily spoiled, इसको स्पॉइल्ड कर देना, एंड बायोडिग्रेडेबल, ठीक है, जो जल्दी से खराब हो जाता है उसको बोलते हैं क्या, पेरिशेबल, है ना। तो कह रहा है कि चूंकि फल सब्जियां ऐसी होती हैं कि ज़्यादा देर, ऐसा तो है नहीं कि आज आपने सब्जी खरीद ली और दो महीने बाद में काम में ले लोगे, तो पेरिशेबल कहा जाएगा, क्योंकि आपको फ्रेश ही चीज़ें यूज करनी होती हैं। एट डिस्ट्रेस रेट्स, डिस्ट्रेस का हमने पढ़ा था वीक रेट्स, कम रेट्स, तो कम रेट पर, रिजल्टिंग इन जिसका परिणाम क्या निकला, फ्रूट शोइंग 0.7% डिफ्लेशन, फ्रूट में तो डिफ्लेशन मतलब इसमें तो घटे ही पैसे कीमतें 0.7%, और सब्जियों में पोस्टिंग ए मार्जिनल 1.9% गेन, पोस्टिंग मतलब दर्शाया इसने, अब मार्जिनल मतलब आंशिक 1.9% गेन का मतलब हो गया कि थोड़ा सा इसने महंगाई दिखाई, लेकिन 1.9% ज़्यादा ज़्यादा कुछ खास नहीं था। तो कह रहा है कि Inflation जो है फूड कैटेगरी में वो और भी तेज होती यदि फल और सब्जियों ने यहाँ पे कीमतों को बैलेंस नहीं किया होता, ये बढ़ोतरी को बैलेंस नहीं किया होता, क्योंकि जो चिंतित किसान हैं जिन्होंने फल सब्जी उगाए थे, वो चिंतित किसान, एंक्शियस यहाँ पे एडजेक्टिव का काम कर रहा है क्योंकि ओ यू एस आ रहा है, क्योंकि जो चिंतित किसान हैं उसने संभवतया बेच दिया in perishable, perishable fruit and vegetable के लिए आ रहा है, एट डिस्ट्रेस रेट, कम कीमतों पर बेच दिया, जिसका परिणाम क्या निकला, रिजल्टिंग इन, इसका परिणाम ये निकला कि फ्रूट जो है उसमें 0.7% का अवमूल्यन हुआ, कम हुई कीमतें, और वेजिटेबल कीमतें आंशिक रूप से बढ़ी, 1.9% ही बढ़ी। बात समझ में आ गया? आगे देखो, यहाँ पे एंक्शियस जो शब्द है इसका मतलब चिंतित है, तो इसको वरीड कह सकते हो आप, अपसेट कह सकते हो, ठीक है, वरीड, अपसेट। इसके अलावा आपको ध्यान हो एक ईडियम होती है, a cat sitting on hot bricks, ऐसा कुछ होता है ना, तो उसको भी आप चिंतित ही बोलते हैं, एंक्शियस ही बोलते हैं, वरीड ही बोलते हैं। और रिजल्ट के साथ में इन है, रिजल्ट इन का मतलब परिणाम होना होता है, इसको आप यूँ कह सकते थे, फॉलोइंग भी कह सकते थे, या इसको आप ट्रिगर भी कह सकते थे, लीड टू भी कह सकते थे, है ना, ये सब हो सकते थे इसके सिनोनिम्स। मार्जिनल का मतलब आंशिक होता है, पार्टली होता है, ठीक है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन। अब बात करें ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन के, ट्रांसपोर्ट तो समझते ही हो आप, और कम्युनिकेशन संचार, तो इनकी अगर बात करें विच इंक्लूड्स, अब ये विच इस सेक्टर के लिए आ रहा है जो कि इंक्लूड करता है पेट्रोल एंड डीजल, पेट्रोल और डीजल को, ठीक है। ट्रांसपोर्ट की, अब कम्युनिकेशन का मतलब संचार के साधन, वो फ़ोन वगैरह की बात नहीं कर रहा है। ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन का मतलब यहाँ पे कम्युनिकेट का मतलब वो भी होता है, संचारित होना भी होता है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन से चीज़ें संचारित होती, चीज़ें एक से दूसरे स्थान पर जाती हैं, तो इस हिसाब से इसको एक सेक्टर मानकर इसमें शामिल है petrol and diesel. Also posted a 7.1% jump, इसने भी, इस सेक्टर ने भी, मतलब फूल जो इसमें पेट्रोल डीजल है इसने भी 7.1% का जंप पोस्ट किया, पोस्ट किया मतलब दर्शाया, ठीक है, इसमें बढ़ोतरी हुई 7.1%। आपको क्या समझना है इसके अंदर, इस तरह के जो आर्टिकल होते हैं, इकोनॉमी बेस्ड आर्टिकल होते हैं, उसमें अगर आप शब्द से अर्थ निकालेंगे, लिटरल मीनिंग निकालेंगे तो बड़े प्रॉब्लम में आ जाएंगे। इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा समझते हुए, अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते हुए मीनिंग निकालें। तो यहाँ पे इतनी सी बात है कि पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़े 7.1% तक। फिर कह रहा है the recent sustained increase, sustained का मतलब कंटिन्यूअस होता है, तो कंटिन्यूअस, कांस्टेंट, अनइंटरप्टेड। तो कह रहा है कि हाल ही में जो लगातार बढ़ोतरी हुई है किसमें, फ्यूल प्राइसेस में, ईंधन की कीमतों में। ईंधन कौन से, पेट्रोल डीजल की बात कर रहा है। तो इज एक्सपेक्टेड, अब ये जो इज है वो इसी को देखकर है, उसकी संभावना है to feed through. Feed through का मतलब कह सकते हो कि कोई एक चीज है उसने दूसरे को प्रभावित कर दिया है, ठीक है। तो कह रहा है कि हाल ही में जो लगातार बढ़ोतरी हो रही है तेल की कीमतों में, इज एक्सपेक्टेड टू, इससे ये आशा कर सकते हो, ये अनुमान लगा सकते हो, ये फोरकास्ट कर सकते हो कि इसका रिजल्ट क्या निकलेगा। रिजल्ट निकलेगा higher cost for transporting farm produce.
कि खेत में होने वाले जो प्रोड्यूस है उनको जो आप ट्रांसपोर्ट करवाओगे इन वाहनों से, ट्रक वगैरह से, तो उसकी कीमत भी बढ़ेगी, क्योंकि तेल की कीमतें बढ़ रही है, तो इसका मतलब जो फार्म प्रोड्यूस होगा उसकी कीमतें भी बढ़ेगी। And it is therefore hard, और इसीलिए ये बड़ा मुश्किल है, इट यह, इज है, देयरफॉर इसीलिए, हार्ड मुश्किल है, टू इनविजिज। इनविजिज का मतलब होता है पहले से मतलब फोरकास्ट करना। तो ये कह रहा है फोरसी, प्रेडिक्ट, एंटिसिपेट, एक्सपेक्ट, पहले से कोई चीज़ का अनुमान लगाने को बोलते हैं इनविजिज। तो कह रहा है इसलिए ये बड़ा मुश्किल है कि आप ये देख पाएं कि फूड प्राइसेस सॉफ्टनिंग, इसको सॉफ्टनिंग बोलते हैं, सॉफ्टनिंग नहीं बोलते। सॉफ्टनिंग का मतलब थोड़ा सा कम होना, कीमतें कम होना कह सकते हो यहाँ पे। तो इसलिए बड़ा मुश्किल है ये देख पाना कि फूड प्राइसेस जो हैं वो कम हो रहे हैं, at least in the near term. और लेखक कह रहा है कम से कम निकट भविष्य में, नियर टर्म का मतलब निकट भविष्य में, आने वाले समय के अंदर जल्द ही कम होने वाली लगती नहीं है, क्योंकि तेल की कीमतें बढ़ रही है। तो यहाँ क्या बताया कि ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन जिसमें पेट्रोल और डीजल शामिल है, इसमें 7.1% को इसने पोस्ट किया बढ़ोतरी। फिर कह रहा है हाल ही में जो सस्टेन्ड इंक्रीज है, जो लगातार बढ़ोतरी हुई है फुल फ्यूल प्राइसेस में, उसकी ये संभावना है कि ये जो ट्रांसपोर्ट करेंगे, मतलब फ्यूल प्राइस बढ़ गया तो जो ट्रांसपोर्ट के जो मीन्स हैं, ट्रक वगैरह जैसे सामान जाता है, तो उसमें फार्म प्रोड्यूस जो लेकर जाएंगे, ट्रांसपोर्ट करेंगे, उसकी कीमतें भी क्या हो जाएंगी, बढ़ जाएंगी। और इसीलिए बड़ा मुश्किल है ये पता लगा पाना या पहले से अनुमान लगा पाना कि फूड प्राइसेस जो है कम हो रहे हों, और वो भी कब, निकट भविष्य में, ऐसी कोई संभावना नज़र नहीं आती। एनवीजीज का सिनोनिम हमने देखा, सस्टेन्ड का सिनोनिम हमने देखा, इंक्रीज नाउन है, सस्टेन्ड एडजेक्टिव है, ठीक है, बाकी सब चीज़ें आपको पता है। Is expected है वो पैसिव वॉइस का है। फीड थ्रू जो दे रखा है इसका मतलब किसी एक प्रभाव का दूसरे पर प्रभाव पड़ना, कोई एक चीज़ हुई है उसका प्रभाव दूसरे पर पड़ना, उसको बोलते हैं फीड थ्रू। आगे देखिए, the rapid and timely onset of the monsoon in June. Rapid का मतलब बहुत तेज गति से, टाइमली मतलब समय पर, ऑनसेट का मतलब स्टार्ट या बिगिनिंग। तो कह रहा है कि समय पर और बहुत तेज गति से जो ये मानसून का ऑनसेट हुआ है, ये जो मानसून की शुरुआत हुई है इन जून, जून के महीने में, विद हायर रेनफॉल, अधिक ज़्यादा बारिश, हायर मतलब ज़्यादा उप, ज़्यादा अच्छी बारिश हुई है, डिग्री कंपैरेटिव है। तो कह रहा है कि जो तेज गति से और समय पर जो आगमन हुआ है मानसून का जून के अंदर, और वो भी ज़्यादा बारिश के साथ में, does offer some reassurance. Does offer, does का प्रयोग जब देखो वर्ब से पहले है, तो जब भी किसी मैन वर्ब से पहले आप do, does या डिड का प्रयोग करते हो तो इसका मतलब ये मान के चलना, अगर किसी मैन वर्ब से पहले do, does, did का प्रयोग करते हो तो इसका मतलब ये मान के चलना कि यहाँ पर स्ट्रेस है, इंफेसिस डाला गया है, जोर दिया गया है। तो कह रहा है कि कुछ रीअश्योरेंस देता तो है ये, कि कुछ पुनर्आश्वासन, रीअश्योरेंस फिर से आश्वस्त करने का प्रोसेस। तो कह रहा है कि जो रैपिड और टाइमली ऑनसेट है, तो ऑनसेट तो यहाँ पे नाउन है, टाइमली यहाँ पे एडजेक्टिव है, रैपिड भी एडजेक्टिव है। टाइमली को आप सोचेंगे कि एडवर्ब एल वाई लग रखा है, लेकिन नाउन से पहले तो एडजेक्टिव ही मानोगे आप, इसको एडवर्ब नहीं मानोगे। तो बहुत तेज गति से और जो समय पर मानसून का आगमन हुआ है जून के अंदर, और वो भी अच्छी बारिश के साथ, ये कुछ रीअश्योरेंस ऑफर करता तो है, कुछ आश्वासन इससे मिलता तो है। If the rains sustain the early momentum, sustain का मतलब यहाँ पे है कंटिन्यू करना, जारी करना। तो कह रहा है कि यदि जो बारिश है वो मतलब ये जो अर्ली मोमेंटम मिला है, शुरुआत में ही जो गति पकड़ी है मानसून ने, जल्दी बारिश हुई, ज़्यादा बारिश हुई, तो ये मोमेंटम अगर बना रहा, यदि रेन्स का ये जो मोमेंटम है ये बना रहा, and cover the key agrarian heartland adequately, और अगर इसने कवर कर लिया, किसने, बारिश ने, तो अगर बारिश ने कवर कर लिया, देखो एंड से पहले यहाँ पे सस्टेन था क्योंकि रेन्स यहाँ पे सब्जेक्ट है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो यहाँ भी आप देखें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो अगर इसने कवर कर लिया, की का मतलब महत्वपूर्ण, अग्रेरियन का मतलब कृषि, हार्टलैंड का मतलब खेत, मान लो कृषि योग्य जमीन है उसको मान लो, एडिक्वेटली मतलब पर्याप्त रूप से, सफिशिएंटली, ठीक है। तो कह रहा है कि यदि बारिश लगातार मतलब, आ, मतलब जारी रखती है इसको, अर्ली मोमेंटम को जो शुरुआत में इसने गति पकड़ी उस गति को जारी रखती है बारिश, और अगर जो मुख्य कृषि योग्य भूमि है उसको इसने कवर कर लिया है ना, अगर ये कवर कर लेती है पर्याप्त रूप से, तो the prospects for a bountiful harvest, prospects का मतलब संभावना, possibility, for a bountiful, bountiful का मतलब है अबेंडेंट, प्लेंटीफुल, एम्पल, बम्पर, बहुत ज्यादा है ना। तो जो संभावना है बाउंटीफुल हार्वेस्ट की, कि फसल बम्पर होगी, हार्वेस्ट का मतलब फसल है यहाँ पे, एंड अ रिजल्टेंट मॉडरेशन, और इसके परिणाम स्वरूप, रिजल्टेंट यहाँ पे एडजेक्टिव है, ये आपका नाउन है, ये आर्टिकल इसे समझ सकते हैं, पहला वर्ड एडजेक्टिव होगा, दूसरा नाउन होगा। मॉडरेशन का संतुलन और रिजल्टेंट का परिणाम स्वरूप, और इसके परिणाम स्वरूप संतुलन आएगा फूड प्राइसेज में, मतलब जो खाद्य पदार्थ उनकी कीमतों में, लेटर बाद में, समय में बाद के लिए आता है। इन द ईयर, इस साल, आर ब्राइट, ये आर ब्राइट प्रोस्पेक्ट्स को देखकर हैं, तो ये संभावनाएं काफी ब्राइट हैं, काफी ज्यादा संभावनाएं हैं ऐसी। रिपीट कर देता हूं, देखो क्या कहना चाह रहा है कि कह रहा है कि भाई अगर यहाँ पे कह रहा है कि भाई अगर बारिश जो है, रेन्स हैं, वो अगर अपना अर्ली मोमेंटम बना के रखती है और अगर ये की एग्रेरियन हार्टलैंड को पर्याप्त रूप से कवर कर लेती है, मतलब कृषि जहाँ जहाँ खेती है वहाँ वहाँ के क्षेत्र को अच्छे से कवर कर लेती है, तो जो संभावनाएं हैं वो काफ़ी ब्राइट हैं। किसकी संभावनाएं हैं? बाउंटीफुल हार्वेस्ट की, बहुत ज़्यादा मात्रा में बम्पर फसल होगी इस बार, और परिणाम स्वरूप संतुलन आएगा फूड प्राइसेज में बाद में, ठीक है, तो ये संभावना प्रबल है। आगे कह रहा है स्टिल फॉर नाउ, फिर भी स्टिल आ गया तो विरोधाभास है, फिर भी फॉर नाउ अब के लिए अगर बात करें वेजिटेबल प्राइसेज, तो जो, जो सब्जियों की कीमतें हैं आर रिपोर्टेड, उनकी ऐसी रिपोर्ट है, ये पैसिव वॉइस हो गया, टू बी सर्जिंग की वो बढ़ रही हैं, सर्ज का मतलब बढ़ना, and providers of goods and services, और जो प्रदान करने वाले हैं सामान और सेवा, आर एक्सप्लोरिंग वेज, वो प्रोवाइडर्स जो हैं क्या कर रहे हैं, एक्सप्लोर कर रहे हैं। एक्सप्लोर का मतलब खोजना, वेज तरीके, टू इंसुलेट, इंसुलेट का मतलब होता है सुरक्षा करना, प्रोटेक्ट करना, लिख लेना, इंसुलेट का मतलब होता है प्रोटेक्ट करना, प्रोटेक्ट। आपको पता है डायबिटीज़ के अंदर इंसुलिन का इंजेक्शन लगता है, तो वही प्रकार से प्रोटेक्ट करता है वो इंजेक्शन हमें उस बीमारी से प्रतिरोधक क्षमता विकसित करता है, तो वही चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना। और वो एक्सप्लोर कर रहे हैं, एक्सप्लोर मतलब लुक फॉर, सर्च, सर्च कर रहे हैं, क्वेस्ट कर रहे हैं तरीके, कौन से तरीके, to insulate their businesses financially, कि वो अपने व्यापार को वित्तीय रूप से सुरक्षा प्रदान कर सके फ्रॉम द वीक डिमांड, चूंकि डिमांड बहुत कम होगी, डिमांड कम होगी तो वो कैसे मतलब सुरक्षा प्रदान कर सके, वो तरीके खोज रहे हैं। तो कह रहा है कि ये चीज़ें तो हो जाएंगी भविष्य में, ठीक है, अगर मानसून ठीक रहा तो ऐसा देखने को मिल सकता है, लेकिन अब के लिए अगर बात करें तो सब्जी की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं, उनकी ऐसी रिपोर्ट है कि वो बढ़ रही हैं। एंड प्रोवाइडर्स, और जो सामान और सर्विसेज प्रोवाइडर्स हैं वो तरीके खोज रहे हैं अपने बिजनेसेस को इंसुलेट करने के, प्रोटेक्ट करने के, किस तरी-, तरीके से, फाइनेंशियली, वित्तीय रूप से, फ्रॉम द वीक डिमांड। और सुरक्षा किससे करनी है, तो देखो इंसुलेट के साथ में फ्रॉम लग गया, जैसे प्रोटेक्ट के साथ में फ्रॉम लगता है वैसे इंसुलेट में फ्रॉम लग गया, किससे, वीक डिमांड से, कमजोर डिमांड से। आगे देखो, आगे कह रहा है steel companies recently announced they were raising prices in the response to rising cost related to iron ore and the COVID nineteen pandemic. Ore का मतलब होता है अयस्क। तो स्टील कंपनीज रिसेंटली, हाल ही में, अच्छा रिसेंटली और लेटली में थोड़ा सा ध्यान रखना कि रिसेंटली और लेटली, रिसेंटली का प्रयोग तो आप दो तरीके से कर सकते हो, वर्ब की सेकंड फॉर्म के साथ भी कर सकते हो और इसको हैज हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म हो तब भी कर सकते हो। लेकिन जो लेटली होता है इसका प्रयोग आप कर सकते हो हैज हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ। और इसके लिए एक बात ध्यान रखना कि सेंटेंस का नेगेटिव या इंटेरोगेटिव होना जरूरी होता है, जबकि रिसेंटली में ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, लेकिन यहाँ पे सेंटेंस अगर नेगेटिव या इंटेरोगेटिव होगा तभी आप लेटली का प्रयोग कर पाओगे हैज हैव होने पर, प्रेजेंट परफेक्ट होने पर। तो कह रहा है यहाँ देखो सेकंड फॉर्म है तो पास्ट इंडेफिनिट में रिसेंटली आ सकता है, यहाँ लेटली नहीं आ सकता। तो स्टील कंपनीज ने हाल ही में घोषणा करी है कि दे वर, दे यहाँ पे स्टील कंपनीज के लिए प्रोनाउन है कि वो लोग प्राइसेस बढ़ा रहे हैं। मैंने कहा था रेज के बाद में ऑब्जेक्ट लगता है, तो देखो प्राइसेस ऑब्जेक्ट है, राइज अगर होता तो यहाँ ऑब्जेक्ट नहीं लगता, क्योंकि काम खुद ब खुद होता है, किसी के द्वारा नहीं होता। तो कह रहा है कि भाई स्टील कंपनी जो है उन्होंने हाल ही में अनाउंस किया, क्या अनाउंस किया कि वो लोग कीमतें बढ़ा रहे हैं, किस लिए, इन रेस्पॉन्स टू, मतलब इस, आ, कह सकते हो कि इस चीज़ को काउंटर इफेक्ट, वो जिसको बोलते हैं ना काउंटर करने के लिए, in response to rising cost, बढ़ती हुई कीमतों के कारण, ये कीमतें राइजिंग बढ़ती हुई, रिलेटेड टू, इसमें टू ही लगता है हमेशा, आयरन और कीमतें किसकी, लौह अयस्क की, एंड द कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, और कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण। तो समझ रहे हो स्टील कंपनीज ने क्या कहा, हम कीमतें बढ़ाएंगे। इनसे पूछा क्यों बढ़ाओगे, तो इन्होंने कहा कि बढ़ाएंगे इसलिए क्योंकि एक तो लौह अयस्क की कीमतें बढ़ के आ रही है, दूसरा कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी चल रही है, इनके चलते हम कीमतें बढ़ाएंगे। Researchers H I S Markit's latest India business outlook survey released on Monday paints a dismal picture.
डिजमल का मतलब ग्लूमी होता है, डिजमल का मतलब ग्लूमी, बहुत ही sad, pessimistic. Paint a picture का मतलब एक प्रकार से कह सकते हो कि चित्रित करना, पोर्ट्रे करना, डेलिनिएट करना, इसको बोलते हैं। तो कह रहा है कि एक रिसर्चर है, एक अनुसंधान करने वाली कंपनी है, एच आई एस मार्केट उसका नाम है, तो उसका latest India business outlook survey, इसने हाल ही में एक सर्वे किया, उस सर्वे को रिलीज किया मंडे को। तो ये जो सर्वे है ये पेंट्स अ डिजमल पिक्चर, ये एक बहुत ही दुखद तस्वीर दिखाता है, वो बहुत ही ग्लूमी तस्वीर दिखाता है। With sentiment having turned negative, और क्या दिखाता है कि सेंटिमेंट, सेंटिमेंट का वैसे भावना होता है, इमोशन होता है, लेकिन यहाँ पे सेंटिमेंट का मतलब है इन्वेस्टर का सेंटिमेंट, कि इन्वेस्टर सोचता है कि मार्केट में निवेश करने का समय है कि नहीं, उसको सेंटिमेंट कहा गया है। तो ये दिखाता है डिजमल पिक्चर, इस किसके साथ कि sentiment having turn negative in June, कि जून के महीने में निवेशकों का जो सेंटिमेंट है वो कैसा हो गया, नेगेटिव हो गया, कि अभी पैसा इन्वेस्ट करने का टाइम नहीं है। फॉर द फर्स्ट टाइम, पहली बार इन द 11 ईयर्स, 11 सालों में ऐसा हुआ है, since it began polling businesses, ये इट आ रहा है इस मा-, इस कंपनी के लिए आ रहा है, I H S, I H S market के लिए आ रहा है। जब से इसने स्टार्ट किया ना, शुरू किया, बिगिन के साथ में देखो सीधा आईएनजी लगा सकते हो, जेरेंड लगा सकते हो, तो पोलिंग है ये। वैसे पोलिंग बिजनेस जो है वो इसके अंदर आप कह सकते हो कि इसने स्टार्ट किया इस बिजनेसेस को, कौन सा बिजनेस है इसका, ये आंकड़े देती है, ये सर्वे देती है, उसके लिए है, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि जब से इसने स्टार्ट किया था पोलिंग बिजनेस, हालाँकि इसको पोलिंग को आप आईएनजी वैसे ना मान के ये तो पूरा बिजनेस का नाम ही मान लो, वैसे बिगिन के साथ आईएनजी लग सकता है। तो कह रहा है कि जो पोलिंग बिजनेस स्टार्ट, जब से इसने सर्वे देने स्टार्ट किए ना 11 सालों में, उसमें पहली बार ऐसे आंकड़े आए हैं, ठीक है। तो आईएचएस मार्केट के जो आंकड़े हैं, हाल में सर्वे किया है, वो रिलीज हुआ था मंडे को, वो दिखाता है बड़ी दुखद तस्वीर किसकी, ये दिखा रहा है कि भी सेंटिमेंट जो है निवेशकों का वो नेगेटिव हो गया है जून के महीने में, और ये पहली बार ऐसा हुआ है 11 सालों में जब से इसने ये पोलिंग बिजनेस प्रारंभ किया था, जब से आईएचएस मार्केट ने अपना सर्वे देना स्टार्ट किया था, तब से लेकर अब तक ऐसा नहीं हुआ, 11 सालों में पहली बार ऐसा देखने को मिला है। आगे देखिए, and firms reporting a steep drop in confidence, और जो फर्म्स हैं, जो भी मतलब कह सकते हो, जो भी फर्म्स का मतलब यहाँ पे जो भी संस्थाएँ हैं, रिपोर्टिंग वो रिपोर्ट कर रही हैं स्टीप ड्रॉप। स्टीप का मतलब होता है बड़े ही शार्प, बहुत ही एकदम कह सकते हो ड्रॉप कैसी, ड्रॉप ऐसी, ये ड्रॉप है वो स्टीप ड्रॉप है, ठीक है, एकदम धड़ाम से गिरना। एक तो ये हो कि धीमे धीमे गिरे, कि कुछ ऐसा गिर गया, कभी ऐसे गिर गया, कभी ऐसे गिर गया, कभी ऐसे संभल गया मार्केट, और कभी एक सीधा धड़ाम से, तो शार्प है, स्टीप है। ड्रॉप नाउन है और शार्प है वो स्टीप है वो एडजेक्टिव है। इन जो है वो ड्रॉप के कारण है, गिरावट जहां भी है और नाउन के रूप में है, चाहे वो फॉल हो, चाहे डिक्लाइन हो, चाहे ड्रॉप हो, इन लगता है नाउन के रूप में हो तो। कॉन्फिडेंस का मतलब विश्वास। और फर्म्स जो हैं वो भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गिरावट बता रही हैं कॉन्फिडेंस में, विश्वास में। विश्वास किसका, वही निवेशकों का। सिग्निफिकेंटली बड़ा ही महत्वपूर्ण है, ये, ये एडवर्ब हो गया। सिग्निफिकेंटली द सर्वे शोज, तो बड़ा ही महत्वपूर्ण है कि जो सर्वे है ये वो दिखाता है that while employers are set to cut jobs, ये दिखाता है कि यद्यपि जो एम्प्लॉयर्स हैं, जो रोजगार प्रदान करते हैं, जो सर्विसेज देते हैं आपको, वो जो लोग हैं वो मतलब तैयार हैं। सेट का मतलब यहाँ पे तैयार हैं, किसके लिए? जॉब में कटौती करने के लिए। किस लिए कटौती करना चाहते हैं? इस चीज़ में तालमेल बैठाने के लिए। कॉप विद का मतलब है तालमेल बिठाना, हार्मोनाइज करना, ठीक है ना। कॉप विद का मतलब क्या होता है? हार्मोनाइज करना, तालमेल बिठाना। कॉप विद हार्मोनाइज, तालमेल बिठाना। तो ये लोग तैयार हैं तालमेल बिठाने के लिए, मतलब जॉब्स में कटौती करना चाहते हैं। तालमेल किसके साथ बिठाना चाहते हैं? फॉल्टरिंग डिमांड के साथ। फॉल्टर का मतलब क्या होता है? फॉल्टर का लड़खड़ाना होता है, तो फॉल्टर का टोटर हो सकता है, T O double T E R, ठीक है। फॉल्टर का स्टैगर हो सकता है, लड़खड़ाना, ठीक है, ये फॉल्टर है, लड़खड़ाना। तो जो डिमांड, अस्थिर डिमांड है, लगातार डगमगा रही डिमांड है, उसके साथ हार्मोनाइज करने के लिए, तालमेल बिठाने के लिए जो एम्प्लॉयर्स हैं वो तैयार तो हैं जॉब में कटौती करने के लिए, फिर भी कंपनी जो हैं वो प्लान कर रही हैं टू रेज सेलिंग प्राइसेज, कि वो जो सेलिंग प्राइस है, विक्रय की जो कीमतें होती हैं वो बढ़ा दें ओवर द नेक्स्ट 12 मंथ्स, अगले 12 महीनों में। किसके लिए? टू प्रॉफिट, टू प्रोटेक्ट प्रॉफिटेबिलिटी, ताकि उनका जो लाभ है वो सुरक्षित रह जाए, उनकी प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो बनी रहे। तो कह रहा है कि सर्वे ये दिखाता है आईएचएस मार्केट वाला कि जो एम्प्लॉयर्स हैं वो तो तैयार हैं कि वो चूंकि डिमांड घट रही है, डिमांड डगमगा रही है, इसलिए वो कटौती करना चाहते हैं अपने स्टाफ में। जबकि कंपनीज क्या प्लान कर रही है? कंपनीज का प्लान ये है कि वो सेलिंग प्राइसेस को बढ़ाना चाहती है, विक्रय कीमतों को बढ़ाना चाहती है। किसके लिए? अगले 12 महीनों में। किसके लिए? ताकि उनका लाभ बना रहे, प्रोटेक्ट रहे, इंसुलेट रहे। With inflation already above the RBI 6% target upper bound. Bound का मतलब यहाँ पे लिमिट है, बाउंड का मतलब लिमिट, एक प्रकार से कैप भी कह सकते हो। मार्केट में एक वर्ड का यूज होता है कैप का, ये भी लिमिट ही होता है। तो कह रहा है कि with inflation already above the RBI 6% target upper bound. RBI का एक लक्ष्य था कि महंगाई जो है वो ऊपर से ऊपर, मतलब सबसे ज़्यादा महंगाई का स्तर क्या होगा, 6% ही होगा। तो कह रहा है कि अभी जो महंगाई है वो उससे भी ऊपर है। एक बात याद रखना, जब भी लेवल में ऊपर की बात आप करते हो, जब परसेंट में ऊपर की बात आप करते हो तो अबव का प्रयोग करते हैं, और यही कारण है कि यहाँ पे अबव है। तो कह रहा है कि टारगेट में, टारगेट जो रखा था अपर एक लिमिट रखी थी 6% की, उससे भी ऊपर महंगाई है। तो इसके साथ मॉनेटरी पॉलिसी मेकर्स, मौद्रिक नीति निर्माता जो हैं, face an unenviable choice. Unenviable मतलब अनप्लीजेंट चॉइस कह सकते हो, बहुत ही डिफिकल्ट चॉइस कह सकते हो, बड़ी मुश्किल कह सकते हो, ठीक है। ये एडजेक्टिव है, एबल जिन शब्दों का एंड करता है वो एडजेक्टिव बन जाते हैं, ठीक है। तो मॉनेटरी पॉलिसी मेकर जो है, मौद्रिक नीति निर्माता जो हैं, वो यहाँ पे ऐसी चॉइस फेस कर रहे हैं जो कि अनएनविएबल चॉइस है, जो डिफिकल्ट चॉइस है, ठीक है। अब फर्दर रेट कट, आगे अगर रेट में कटौती होती है, फर्दर का मतलब आगे, नेक्स्ट, अगर आगे कटौती होती है किसके लिए, to help revive economic momentum.
हेल्प के साथ में सीधा we zero लगा सकते हैं, ये हम डिस्कस कर चुके हैं पहले भी। हेल्प के साथ में टू प्लस we zero भी लगा सकते हैं, इन्फिनिटी भी लग सकता है, बेर इन्फिनिटी लग सकता है। रिवाइव का मतलब पुनः सक्रिय करना। तो अगर आगे रेट की कटौती होती है, आगे अगर दरों में कटौती होती है, किसमें, repo rate, reverse repo rate, इन सब में, किसके लिए, ताकि इकोनॉमिक मोमेंटम जो है वो बना रहे, वो रिवाइव हो, फिर से इकोनॉमी पटरी पर आए, इसके लिए, तो इसमें खतरा है, है ना। ये जो रेट कट है ये रिस्क है। किसमें, fanning faster price gains. Fanning का मतलब, फैन का मतलब इंसाइट करना है, इंस्टिगेट करना है, भड़काना है, ठीक है। तो ये कह रहा है कि किसके लिए ये इसकी रिस्क होगी, किस चीज़ में रिस्क होगी, फैनिंग फास्टर प्राइस गेन्स की ये कहीं कीमतों को और अधिक भड़का देगा, बढ़ा देगा, इंसाइट कर देगा, एंड पुटिंग द इकोनॉमी, और इकोनॉमी को रख देगा ऑन ए पाथ, ऐसे रास्ते पर जो रास्ता कहाँ जाएगा, स्टैगफ्लेशन की ओर। स्टैगफ्लेशन का मतलब क्या होता है, मंदी, decline, slump, downturn, recession, आर्थिक मंदी की ओर जाएगा। तो कह रहा है कि आगे अगर ये छः परसेंट की जो कह रहा है टारगेट अपर लिमिट जो रख रखी थी आरबीआई ने, उससे अधिक महंगाई है, तो अगर आरबीआई अब सोचता है कि दरों में कटौती कर देते हैं, किसके लिए कटौती कर दें, ताकि इकोनॉमिक मोमेंटम बना रहे, रिवाइव हो सके, तो इसमें खतरा है कि ये कीमतें और बढ़ा देगा और इससे जो अर्थव्यवस्था है वो एक ऐसे रास्ते पे आ जाएगी जो जाता है आर्थिक संकट की ओर, मंदी की ओर, ठीक है। स्टैगफ्लेशन का मतलब, स्टीप का मतलब हमने सीखा, सब्जेक्ट वर्ब आपने देख ही रखे हैं, कुछ सब्जेक्ट मैंने आज ड्रॉप कर रखे हैं, वो आप खुद निकालिएगा। जैसे ये फर्दर रेट कट जो है ये एक सब्जेक्ट था, तो ये मैंने लिखा नहीं था, ये मैंने हाईलाइट नहीं किया है, ये आप खुद भी प्रयास करते रहें, कई बार छूट जाता है। चलिए आगे रिवीजन की बात करते हैं। फॉल्टर का लड़खड़ाना होता है, तो लड़खड़ाने के लिए मैंने दो तो अभी बताए थे आपको, एक वैसिलेट भी हो सकता है, स्टैगर बताया था मैंने लड़खड़ाने का, टोटर हमने कल वाले में डिस्कस किया था, और यहाँ पे वैसिलेट भी हो सकता है लड़खड़ाना, तो पहले का सी। दूसरा जो है फैन, फैन का मतलब भड़काना होता है, इंसाइट करना होता है, उकसाना होता है, प्रेरित करना होता है, एनकरेज करना होता है, तो इसके लिए इंसाइट, दो में ए। तीसरा है अनएनविएबल, इसका मतलब बताया था डिफिकल्ट होता है, अनप्लीजेंट होता है, तो ये हो जाएगा तीसरे में ई। फिर फोर्थ और फिफ्थ हैं, फोर्थ में इंसुलेट है, इंसुलेट का शील्ड करना है, प्रोटेक्ट करना है, तो ये बी। और फिफ्थ में प्रीसीड है, तो प्रीसीड का एंटीडेट, ठीक है। जो बच्चे देख रहे हैं अभी यूट्यूब पर वो ज़रूर से लाइक कर दें, एक एक लाइक आप सभी का ज़रूर से रिक्वायर्ड है, इसलिए रिक्वायर्ड है कि जितने लाइक्स होंगे ज़्यादा उतना ये वीडियो प्रमोट होगा और बच्चों तक इसकी रीच होगी और बहुत सारे बच्चे जुड़ेंगे चैनल पर और बहुत अच्छा करने के लिए मैं प्रेरित रहूँगा हर समय। आगे देखिएगा, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने बुधवार को बताया, किसने बताया? एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। तो Asian development bank on Wednesday announced, बताया, घोषणा करी, जो भी टोल्ड भी कर सकते हो कि इसने सेड कर सकते हो, बताया, वैसे तो ऑब्जेक्ट नहीं है, टोल्ड तो मत करना। क्या बताया कि इसने चुनाव आयुक्त अशोक लवासा को नियुक्त किया है।
अब खुद के लिए इट लग गया, किया है तो हैज है, चूंकि पास्ट में चला गया अनाउंस्ड, इस कारण से हैड अपॉइंटेड, नियुक्त किया किसको, चुनाव आयुक्त अशोक लवासा को, ठीक है। तो एडीबी बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, उसने वेंसडे को बताया, बताया तो सेट भी कर सकते हो, घोषणा करी तो अनाउंस कर सकते हो कि इट हैड अपॉइंटेड, इट यहाँ पे एशियन बैंक के लिए है, चूंकि किया है तो हैज है लगता, लेकिन चूंकि पास्ट का है तो हैड लगाया, आगे तो election commissioner Ashok Lavasa. American Airlines लगभग 25,000 कर्मचारियों को सूचित कर रही है, तो एयर अमेरिकन एयरलाइंस जो है वो सूचित कर रही है, इज नोटिफाइंग किसको, लगभग 25,000 कर्मचारी, तो 25,000 वर्कर्स। क्या कर रही है की, तो किया गया दैट कि घटती हुई हवाई यात्राओं की मांग के कारण उन्हें हटाया जा सकता है, उन्हें हटाया जा सकता है मतलब उनकी जॉब छिन सकती है, तो their jobs could be eliminated. Their jobs, ये 25,000 कर्मचारियों के लिए पॉजिटिव एडजेक्टिव है देयर, उनकी जॉब छिन सकती है, उनकी जॉब हट सकती है, हटाने को एलिमिनेट बोलते हैं। किया जा सकता है तो पैसिव वॉइस है, तो इस कारण से कुड भी, चूंकि किया जाता कैन था, लेकिन जब आप इसको बनाएंगे तो कुड भी बना सकते हैं, क्योंकि कुड जो है वो संभावना बताता है, ठीक है। तो कुड बी एलिमिनेटेड प्रेजेंट में बता सकता है कुड। बिकॉज कारण क्या है, कारण है घटती हुई डिमांड, तो प्लंजिंग डिमांड, प्लंजिंग का मतलब गिरती हुई, डिक्लाइनिंग डिमांड भी कर सकते थे, किसके लिए, हवाई यात्रा, फॉर एयर ट्रेवल। तो अमेरिकन एयरलाइंस सूचित कर रही है, तो इज नोटिफाइंग किसको, 25,000 कर्मचारी, तो अबाउट 25,000 वर्कर्स या एम्प्लॉइज की द दैट उनकी जॉब से हट सकती है, उनको हटाया जा सकता है, तो their jobs could be eliminated. कारण क्या है, कारण है घटती हुई डिमांड, तो बिकॉज ऑफ प्लंजिंग डिमांड, और डिमांड किसकी, एयर ट्रेवल की, तो फॉर एयर ट्रेवल। इन्फोसिस ने बुधवार को पहली तिमाही के शुद्ध मुनाफे में 11.5% की वृद्धि की रिपोर्ट दी है। ये देखो मैं तो सही लिखता हूँ वैसे उसके अंदर, लेकिन ये फॉन्ट चेंज हो जाते हैं यहाँ तक आते आते, माफ़ी चाहूँगा इसके लिए। शुद्ध इस प्रकार से लिखा हुआ था, ठीक है, और वृद्धि इस प्रकार से था, लेकिन जब मैं इसको लेके आता हूँ मुझे टाइपिंग वगैरह कुछ आती नहीं है, तो ये यहाँ तक आते आते ऐसे हो जाती है, कोई बात नहीं। खैर, इन्फोसिस ने बुधवार को पहली तिमाही के शुद्ध मुनाफे में 11.5% की वृद्धि की रिपोर्ट दी। तो इन्फोसिस ने रिपोर्ट दी बुधवार को, तो इन्फोसिस ऑन वेंसडे रिपोर्टेड, ठीक है, क्या रिपोर्ट दी है, 11.5% की वृद्धि, तो 11.5% जंप, वृद्धि को जंप हाइक भी कर सकते हो, किसमें, in first quarter net profit, पहली तिमाही फर्स्ट क्वार्टर नेट प्रॉफिट शुद्ध मुनाफा, ठीक है। तो इन्फोसिस ने बुधवार को रिपोर्ट किया 11.5% की जंप, किसमें, फर्स्ट क्वार्टर में, और फर्स्ट क्वार्टर किसका, फर्स्ट क्वार्टर में किसका किया, शुद्ध मुनाफे का, तो नेट प्रॉफिट में। आगे आपको दे रखे हैं कुछ idioms and phrases. Head over heels का मतलब है वेरी एक्साइटेड। बिस्तर जो है वो हील्स, हील्स को एड़ियां बोलते हैं। आपका दिमाग जो है वो एड़ियों में चला जाए, इसका मतलब जब आप बहुत ही एक्साइटेड होते हो तो कुछ सोचने समझने की शक्ति नहीं होती है, बहुत ही उत्सुक हैं और आप दौड़ रहे हैं इधर से उधर, उधर से इधर, तो जो मस्तिष्क है आपका वो केवल एक ही बात कर रहा है कि बस भागो, दौड़ते रहो, इधर से उछल कूद करते रहो, तो एक्साइटेड हैं आप। गेट वंस फीट वेट, अपने पैरों को गीला कर लेना, तो इसका मतलब यूँ कह सकते हो कि कोई काम चल रहा है, जिससे मान लीजिए कोई भी काम है, पानी वगैरह का काम है, और आप दूर से इंस्ट्रक्शन दे रहे हो, आपको कोई अनुभव नहीं है उसका, और आपने खुद ने अपने पैर गीले कर लिए हैं, वेट कर लिए हैं, इसका मतलब आप उसका एक्सपीरियंस गेन कर रहे हो, वो काम करना शुरू कर रहे हो, तो begin gaining experience. Talk through one's hat, अगर कोई व्यक्ति टोपी पहन लेता है और उस टोपी को नीचे कर लेता है, मुंह दिखाई नहीं दे रहा, उसी में से बात कर रहा है, तो कैसा लगेगा, बड़ा मूर्ख व्यक्ति है ऐसा लगेगा। तो टॉक नॉनसेंस, बिल्कुल मूर्खतापूर्ण बातें करना, ये इसको ऐसे समझ सकते हो। तो ज़रूर से आप सभी लोग लाइक कर दें, सब, सब्सक्राइब चैनल को कर दीजिए अगर नहीं किया अब तक, नए बच्चे हो तो, और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं कल शाम पाँच बजे, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक्स अ लॉट।